और good news for all of you, क्योंकि J&K Bank Associate Exam की प्रैक्टिस के लिए 10 मॉक टेस्ट सीरीज का सेट अब सिर्फ 97 रुपीज में। बाय करने के लिए इंस्टॉल करें हमारी JKSSB online tutorial Android app from Play Store. Install करने के बाद ऐप को ओपन करें। ओपन करने के बाद स्टोर पे क्लिक करें और नीचे इसको स्क्रॉल करें तो लास्ट में आपको 10 मॉक टेस्ट का जो सेट है वो प्रोवाइड हो जाएगा। सो आप इस पर क्लिक करके यहाँ से बाय कर सकते हो। ओके, सो अगर आप बाय करने से पहले एक बार टेस्ट को देखना चाहते हो, कंटेंट किस तरह से प्रोवाइड कर रहे हैं हम लोग इसमें देखना चाहते हो, तो आप, अ, कंटेंट पे क्लिक करके फर्स्ट वाला मॉक टेस्ट जो है वो अटेम्प्ट कर सकते हो, वो बिल्कुल फ्री है। ओके, सो जल्दी बाय करिए क्योंकि ये with the best relevant questions जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। Thank you.
Hello everyone, welcome to the next class. Hope you all are doing good. तो आज हम बात करेंगे para jumbles की, ठीक है। मैंने आ, पिछली वीडियो में जब para jumbles पढ़ाए थे तो मैंने टाइप्स, अप्रोच, हर चीज़ की बात की थी। यहाँ पे सिर्फ ओवरव्यू मैं दूंगी उस चीज़, उस चीज़ का, और जो क्वेश्चंस मैंने आपके लिए लाए हैं वहाँ पे कौन सा अप्रोच उनमें से यूज़ होगा हम उनकी बात करेंगे, ठीक है। एक ओवरव्यू मैं सारे अप्रोच का दे दूंगी। मैंने आपको पहले ही para jumbles में नाउन और प्रोनाउन का अप्रोच बताया था कि नाउन और प्रोनाउन जिस भी सेंटेंस में होंगे, अगर एक सेंटेंस में नाउन होगा दूसरे में प्रोनाउन होगा, पहले कौन सा सेंटेंस आएगा जिसमें नाउन है, क्योंकि प्रोनाउन जो है it stands for the noun only, तो प्रोनाउन वाला सेंटेंस आप सेकंड प्लेस पे यूज़ करोगे आफ्टर नाउन, ठीक है। उसके बाद दूसरा अप्रोच मैंने कौन सा कहा था, आर्टिकल अप्रोच। आर्टिकल अप्रोच में आप क्या करोगे, अगर एक सेंटेंस में अ या एन दिया गया है और दूसरे सेंटेंस में दी यूज़ किया गया है, पहले कौन सा सेंटेंस आप यूज़ करोगे जहाँ पे अ और एन है, और दूसरा अ, कौन सा सेंटेंस आप यूज़ करोगे, I mean which sentence are you going to place after अ और एन, फिर दी वाला सेंटेंस आएगा, क्योंकि ये डेफिनेट आर्टिकल है और ये इनडेफिनेट आर्टिकल है, ठीक है। उसके बाद क्यों ऐसे यूज़ होता है वो मैंने उन वीडियोस में डिटेल में समझाया है, तो आप पहले वो वीडियोस देख लो फिर आप ये ये वाली वीडियो देखोगे, ठीक है। उसके बाद आर्टिकल अप्रोच के बाद मैंने डेमोन्स्ट्रेटिव अप्रोच की बात की थी, जहाँ पे डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन हो या डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव हो, आपको देखना है कि जहाँ पर भी ये words like this, that, these, those use किए गए होंगे, they will be pointing out to any noun, किसी ना किसी नाउन को ही पॉइंट आउट कर रहे होंगे। लेकिन ये अगर किसी नाउन के बारे में बात कर रहे होंगे तो डायरेक्टली बात नहीं करेंगे, उस नाउन के बारे में पहले कहीं पे बात की गई होगी, वो सेंटेंस आपको ढूंढना है, और डेमोन्स्ट्रेटिव वाला जिसमें डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन या एडजेक्टिव यूज हुआ है उसके पहले रखना है वो, ठीक है।
तो जहाँ पर भी आप देखोगे ये वाले वर्ड्स जिन सेंटेंसेस में है, ये डेमोन्स्ट्रेटिव वर्ड्स जहाँ पर भी है, ये उस जिस नाउन के बारे में ये बात कर रहे हैं उस नाउन को आपको पहले बाकी सेंटेंसेस में ढूंढना है and that sentence has to be placed above it, ठीक है। उसके बाद ये वाला सेंटेंस आएगा जिनमें ये डेमोन्स्ट्रेटिव वर्ड्स यूज़ किए गए होंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट अप्रोच जिसकी मैंने बात की थी दैट वाज एक्रोनिम अप्रोच। अब क्या होता है कि फुल फॉर्म में कोई सेंटेंस, किसी सेंटेंस में नाउन जो है वो फुल फॉर्म में दिया गया होता है और किसी सेंटेंस में वही नाउन फिर शॉर्ट फॉर्म में दिया गया होता है। तो आपको क्या करना है, जहाँ पर भी नाउन फुल फॉर्म में दिया गया होगा वो पहली प्लेस पे रखना है आपको, और शॉर्ट फॉर्म जहाँ पर भी यूज़ किया गया होगा वो सेकेंड प्लेस पे रखना है आपको। For example there is this word PIN, okay, personal identification number, है ना। तो जहाँ पर पिन लिखा गया होगा ना जिस सेंटेंस में, वो आपको बाद में रखना है, और पहले जहाँ पर इसका पूरा फुल फॉर्म दिया गया होगा पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर, वो आपको पहले रखना है, ठीक है। कहीं पे नाम भी होगा, फॉर एग्जाम्पल के एल मार्क्स, ठीक है, तो के एल मार्क्स वाला स्टेटमेंट जो है वो पहले रखोगे आप, और कहीं पे जहाँ पे सिर्फ मार्क्स लिखा होगा वो आप बाद में प्लेस करोगे, उसे कहते हैं एक्रोनिम अप्रोच, ठीक है। उसके बाद एक और अप्रोच की मैंने बात की थी, दैट वाज कंजक्शन। अब एडिशन वाले हो, नेगेटिव वाले हो, जहाँ पर भी आप कंजक्शंस देखोगे वो क्या करते हैं, they help you to shift smoothly from one idea to another. एक आइडिया से दूसरे आइडिया पे आप स्मूथली शिफ्ट कर सकते हो एंड यू कैन अंडरस्टैंड कि जहाँ पर भी कंजक्शन, जिन सेंटेंसेस में कंजक्शंस यूज़ किए गए होंगे, for example also, too, and, but, in addition to, ठीक है, जहाँ पर भी ऐसे वर्ड्स यूज़ किए गए होंगे आप क्या करोगे, वो वाले सेंटेंसेस बाद में आएंगे, ठीक है। और जिनके बारे में पहले बात हुई होगी, जिनसे वो लिंक करते हैं, वो आपको फर्स्ट प्लेस पे रखना है, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं कहूँगी we use positive reinforcement to control the students in the class. हम पॉजिटिव रेनफोर्समेंट यूज़ करते हैं to control the students in the class. उसके बाद एक स्टेटमेंट uh, होगा, we also use, however, we also use negative reinforcement at times to control the students, ठीक है। तो um, क्या बोला मैंने, however we also use। अब अगर ऑल्सो की बात हुई है दैट मीन्स इससे पहले कुछ और भी तो हुआ होगा, तभी तो ऑल्सो की बात आई है। तो कंजक्शन जहां पर भी यूज़ किए होंगे वो सेंटेंसेस सेकंड प्लेस पे आएंगे, और जिनके लिए वो, जिनसे वो लिंक्ड है, आपको वो स्टेटमेंट ढूंढ के पहले रखने हैं उन कंजक्शंस के, ठीक है। उसके बाद आप पेयर बनाने की कोशिश करोगे। अगर एक्रोनिम अप्रोच है, मान लो ये A B C D E या एफ पी, ठीक है, अगर ये पांच सेंटेंसेस, सॉरी छः सेंटेंसेस आपको दिए गए होंगे, अब, अ, बी वाले सेंटेंस में फुल फॉर्म दिया गया होगा और ए वाले सेंटेंस में शॉर्ट फॉर्म दिया गया होगा, आपको पता चलेगा एक्रोनिम अप्रोच है तो पहले कौन सा आएगा, पहले बी आएगा फिर ए आएगा। अब यहाँ एफ जो है वहाँ पर आपको प्रोनाउन दिया गया होगा दे, सी जो है वहाँ पे नाउन दिया गया होगा, तो पहले कौन सा स्टेटमेंट आएगा, पहले सी आएगा फिर एफ आएगा, ठीक है। तो ऐसे आप पेयर बनाओगे और पेयर जब आपने बना लिए उसके बाद आपको सिर्फ देखना है कि कौन सा पेयर मुझे किसके पहले यूज़ करना है, क्या बी ए सी एफ के पहले यूज़ होगा या सी एफ बी ए के पहले यूज़ होगा। उससे आपका जो, अ, पैराजम्बल सॉल्व, अ, हो, अ, पैराजम्बल जो है वो सॉल्व करने में आसानी हो जाती है, ठीक है। अगर ये सारी चीज़ें क्लियर हुई है तो let's move on to the question, ठीक है। नहीं भी समझ आया तो पहले आप मेरी वो वाली वीडियो देख लो जहाँ पर मैंने पैराजम्बल्स डिटेल में बता दिया, बता दिया है, उसके थ्री पार्ट्स है, आप तीनों पार्ट्स देख लो, मैंने सारे अप्रोच को डिटेल में डिस्कस किया है, वहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। तो पहले हम ये क्वेश्चन देखते हैं। वन सेकेंड, सबसे पहले हमें क्या देखना है, हमें ओपनिंग स्टेटमेंट देखनी है और ओपनिंग स्टेटमेंट जो है वो हमेशा एक जनरल स्टेटमेंट होती है और, अ, मोस्टली किससे स्टार्ट होती है, नाउन से, मोस्टली नाउन से स्टार्ट होती है। तो पहले हम ओपनिंग स्टेटमेंट ही देखेंगे। Voluntary measures such as codes of conduct have failed to address these issues. अगर यहाँ पे दीज इश्यूज है, मैंने अभी कहा that, this, that, these, those, demonstrative है तो पहले यूज होगा नहीं, तो ये सेंटेंस हमारा पहले यूज नहीं होगा। नेक्स्ट क्या है, हाउएवर दे कैन ऑल्सो, देखो ऑल्सो आया, क्या यूज हो सकता है पहले, नहीं। Companies are a powerful force for good, what is a company, एक नाउन है कि नहीं, तो ये हमारा पहला स्टेटमेंट हो सकता है, लेकिन पहले हम बाकी स्टेटमेंट्स देखेंगे, ठीक है। Companies are a powerful force for good, देखो एक जनरल स्टेटमेंट दिया गया है, हर एक, ये कोई, अ, पर्टिकुलर कंपनी की बात नहीं कर रहा है, कंपनीज की बात कर रहा है on the general, uh, on general basis, ठीक। उसके बाद there are several instances of companies undermining workers, नहीं, नहीं ये भी हमारा ओपनिंग स्टेटमेंट नहीं हो सकता। द कंपनीज बिल 2009 इज दस, दस आ रहा है तो नहीं होगा, कंक्लूजन ही देगा। दे प्रोवाइड जॉब, प्रोनाउन है तो obviously it will stand for a noun, तो ये भी हमारा ओपनिंग स्टेटमेंट नहीं हो सकता है। तो कौन सा है हमारा ओपनिंग स्टेटमेंट, सी, तो सी पहले यूज होगा। अब इसका पेयर देखते हैं, ठीक। नाउन का पेयरिंग किससे होगा, जहां पर प्रोनाउन दिया गया होगा, नाउन है तो प्रोनाउन तो होगा ही।
तो प्रोनाउन कहाँ कहाँ पे है? बी वाले स्टेटमेंट में है, दे है। However they can also cause, देखो यहाँ पर अगर दे दिया गया है, प्रोनाउन तो है लेकिन ऑल्सो भी तो यूज़ किया गया है। They can also cause serious problems, मतलब जो ये कंपनीज है ये सीरियस प्रॉब्लम्स कॉज कर सकती है, लेकिन it is also, it is given in this with this conjunction also कि ये सीरियस प्रॉब्लम्स भी कॉज कर सकती है। तो पहले जो कॉज करती है पहले वो तो देखें हम, लेट्स जस्ट फाइंड आउट कि और कहाँ पे प्रोनाउन है। It is in the F sentence, ठीक है। तो क्या कहता है, they provide jobs, boost economies and aid social and environmental development. तो ये जो कंपनीज है they are the powerful force for good, और उसके बाद इन्होंने इसकी पॉजिटिव क्वालिटी दी है, वो क्या है कि ये प्रोवाइड करती है jobs, boost economies and aid social and environmental development. तो हमारा पेयर क्या बना, सी के बाद एफ आया हमारा, ठीक। और उसके बाद तो ऑब्वियसली क्या आएगा, बी आएगा, क्योंकि एक तो ये, ये भी करते हैं और उसके बाद एक नेगेटिव क्वालिटी बताई गई है इनकी, क्या कि अगर ये, अ, जॉब प्रोवाइड करते हैं, इकोनॉमी को बूस्ट करते हैं, लेकिन हालाँकि ये, अ, सीरियस प्रॉब्लम्स भी कॉज करते हैं अपने इररेस्पॉन्सिबल बिहेवियर की वजह से। So however they can also cause serious problems with their irresponsible behaviour. तो सी का जो पेयर है वो एफ से बनता है, एफ का जो पेयर है वो किससे बनता है, वो बी से बनता है। सो डेफिनेटली सी, एफ और बी यहाँ पे आएगा, इजंट इट? इतना समझ आया आपको? तो सी हमने ऑलरेडी किया, एफ हमने ऑलरेडी किया और बी भी हो गया। अब क्या बचा है, ए, डी और ई। अब इसका देखते हैं। Voluntary measures such as code of the codes of, uh, conduct have failed to address these issues. देखो यहाँ पे दीज फिर से है, तो नाउन कौन सा है, इश्यूज यहाँ पे नाउन है, तो डेमोन्स्ट्रेटिव, uh, एडजेक्टिव यूज हुआ है। तो जिस नाउन की ये बात कर रहा है, इश्यूज की बात कर रहा है ना, पहले हमें उन इश्यूज को जाके ढूंढना है, इजंट इट? हमें उन इश्यूज को जाके ढूंढना है, तो कहाँ पर इश्यूज की बात की गई है, डी और ई में देखना है। Uh, there are several instances of companies undermining workers' rights and damaging the environment. Yes, ये इश्यूज हैं, लेकिन देखते हैं कि क्या ई में भी इश्यूज की बात की गई है कि नहीं। The Companies Bill 2009 is thus a means to address issues of, यहाँ पे 10 आ रहा है पहले ही, और मीन्स टू एड्रेस इश्यूज, यहाँ पे इश्यूज को एड्रेस करने की बात हो रही है। इश्यूज क्या है वो नहीं बताए गए हैं, वो सिर्फ डी में बताए गए हैं कि कुछ कंपनीज जो है वो क्या करते हैं, वर्कर्स के राइट्स को अंडरमाइन करते हैं, दबाते हैं एंड डैमेजिंग द एनवायरनमेंट। तो डी आपका पहले आएगा और उसके बाद voluntary measures such as codes of conduct have failed to address these issues. हाँ, ये जो इश्यूज हैं इनको हमने एड्रेस करने की कोशिश तो की है, लेकिन वो सारे मेथड्स फेल हुए हैं। तो डी के बाद क्या आ रहा है, ए, और ए के बाद आपको पता ही है क्या आएगा, ई आएगा। ओके, अब हमें क्या देखना है, कि सी एफ बी पहले आएगा या डी ए ई पहले आएगा। डी ए ई तो पहले कभी नहीं आएगा क्योंकि डी कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, there are several instances of companies, पहले ही किसी चीज़ के बारे में बता रहे हैं जो हमें नहीं पता कि हो क्या रहा है, तो ऑब्वियसली हमारा ओपनिंग स्टेटमेंट कौन सा था, वो सी था, इजंट इट। तो डी ए और ई पहले यूज़ नहीं हो सकते हैं, तो क्या होगा हमारा option C F B D A E. क्यों? क्योंकि सी में ऑलरेडी ओपनिंग स्टेटमेंट था और उसके बाद हमने ये लिंक सारे बनाए। Okay, this is how you are going to solve each and every para jumble. पहले आप वो अप्रोच लगाओ, उनसे पेयरिंग बनाओ और पेयरिंग के बाद आप देखो कि कौन सा पेयर पहले आएगा, कौन सा पेयर बाद में। जिस पेयर में पहले ही आपको ओपनिंग स्टेटमेंट होगा डेफिनेटली वो आपका एक, अ, ईजी वे होगा समझने का कि वही पहले आएगा उसके बाद लास्ट में। ठीक है, अब एक और, इतना समझ आया आपको, आई होप कि ये आपको क्लियर हुआ होगा। ठीक है, तो उसके बाद एक और चीज़ मैं बताऊं, जो ये दस या हाउ एवर जैसे वर्ड्स है, अ, बहुत सारी च-, अ, जगहों, जगहों पे ये बताया गया है कि हमेशा ये एंड पे यूज़ होता है क्योंकि कंक्लूजन बताते हैं, लेकिन कभी किसी स्टेटमेंट का ये कंक्लूजन उसके बाद ही बताते हैं और उसके बाद एक नया टॉपिक स्टार्ट होता है उसी para jumble में, रिलेट तो होता है उसी के साथ, उसी टॉपिक के साथ, लेकिन एक नया स्टेटमेंट दिया गया होता है। तो उन केसेस में जिसके बा-, जिस पे बेस्ड जो अगला क्वेश्चन है वो इसी रूल पे बेस्ड है कि दस हमेशा लास्ट में आए, हाउ एवर हमेशा लास्ट में आए ज़रूरी नहीं है। अगर ये किसी स्टेटमेंट का कंक्लूजन पहले ही बता रहा है तो सेंटेंस, पहले सेंटेंस के बाद ही आप ये दस वाला स्टेटमेंट यूज़ कर सकते हो, बट इट डिपेंड्स। ठीक है, अगर पूरे पैराग्राफ का, पूरे सारे स्टेटमेंट्स का कंक्लूजन सिर्फ एक ही सेंटेंस में आ रहा है तो डेफिनेटली वो एंड पे यूज़ होगा, लेकिन अगर ये किसी, अ, एक पर्टिकुलर सेंटेंस का कंक्लूजन दे रहा है, पूरे पैराग्राफ का नहीं, तो वहाँ पर आप ये उसके बाद ही यूज़ करोगे। ठीक है, वो आपको क्लियर होगा इस नेक्स्ट सेंटेंस में, सॉरी इस नेक्स्ट, अ, para jumble में। फिर से अगर आपको वो समझ आ गया तो यहाँ पे पहले वीडियो पॉज कर लो, भले ही पाँच मिनट के लिए भी करोगे तो ठीक है, अ, पहले देख लो कि आप, अ, कर पाते हो कि नहीं, आपका आंसर फिर सही आया, अ, आया होगा कि नहीं जब मैं आपको explain, when I explain this thing to you. ठीक है, तो इस para jumble में क्या है, अम, हाउएवर इफ दिस मीन्स, पहले ही हाउएवर यूज हुआ है तो ये तो ओपनिंग स्टेटमेंट नहीं हो सकता। The use of cheques has fallen dramatically in the past few years, एक जनरल स्टेटमेंट दिया जा रहा है कि यूज ऑफ चेक्स जो है वो ड्रामेटिकली फॉल हो रहा है पिछले कुछ सालों से, इन पास्ट फ्यू ईयर्स। तो ये हमारा स्टेटमेंट पहला हो सकता है, but let's just find out कि क्या बाकी स्टेटमेंट्स क्या कहते हैं। दस चेक्स में भी फेज्ड आउट, इसका इससे कोई कनेक्शन नहीं बन रहा और पहला स्टेटमेंट भी नहीं हो सकता। दिस इज़ बिकॉज, यहाँ पर भी बोल रहे हैं कि ये इसलिए हो रहा है, ठीक है, इस वजह से, इसलिए, तो पहला स्टेटमेंट नहीं हो सकता। Without cheques they are likely to keep large amounts of cash. Without मतलब सीधे ही किसी कंक्लूजन पे आ रहे हैं ये लोग, क्योंकि हुआ क्या था बेसिकली हमें स्टोरी नहीं पता कि जहाँ पर ये बात हो रही है। उसके बाद अगर आप कहोगे कि जनरल स्टेटमेंट में नाउन भी आता है, क्योंकि ब्रिटिश बैंक्स जो है वो नाउन ही है, इजंट इट। लेकिन यहाँ पे आप देखोगे ब्रिटिश बैंक्स, एक second, British banks have thus voted to phase, uh, cheques out, यहाँ पे 10 यूज़ हुआ है, तो पहला स्टेटमेंट ये हमारा कभी नहीं हो सकता है। तो इसके हिसाब से हमारा पहला स्टेटमेंट क्या होगा? Wait a second, let me adjust this mic. So where was I? I was saying, um, कि ये स्टेटमेंट हमारा पहले नहीं हो सकता है, तो उस हिसाब से हमारा कौन सा स्टेटमेंट पहले होगा? The use of cheques has fallen dramatically in the past few years. ठीक है, ये भी एक जनरल स्टेटमेंट है। अब इनके इसके बाद कौन सा, अ, इसका पे-, पेयर ढूंढना है हमें, बी के बाद क्या आएगा? 10 चेक्स में भी phased out gradually, making sure that the needs of all consumers including the elderly are met. No, it cannot be. This is because more and more consumers are transferring. Okay, हमें इसका रीज़न चाहिए था कि अगर ड्रामेटिकली इसका, इस चेक्स का यूज़, चेक्स का यूजेज जो है वो फॉल हो रहा है, तो रीज़न तो पहले पता होना चाहिए ना, उसके बाद जो ये है ये सोल्यूशन है कि चेक्स को क्या करेंगे। ठीक है, रीज़न ये है कि this is because more and more consumers are transferring money electronically by direct debit और क्रेडिट कार्ड्स। तो ये इसका रीज़न बनता है कि ये रीज़न था चेक्स क्यों, अ, फॉल, चेक्स का यूजेज क्यों फॉल हो रहा था। तो बी के बाद डी आएगा। ठीक है, I will just write it here. B के बाद हमारा डी आएगा, ये हमारा पहला पेयर बन गया, तो बी गया और डी गया। इसके बाद नेक्स्ट पेयर हमारा कौन सा होगा? देखो यहाँ पर 10 चेक्स, पहले ही 10 आया है, तो इसके बाद तो नहीं होगा ये। हमें पहले देखना है कि ये अगर, अ, फेज आउट हो रहे हैं तो क्या इसका लिंक कहीं और बन रहा है कि नहीं, किसका कंक्लूजन दिया जा रहा है। ओके, या without cheques they are likely, यहाँ पर भी दे है, प्रोनाउन है, तो हमें क्या ढूंढना है, नाउन, किस नाउन के लिए ये स्टैंड कर रहा है। ओके, एफ वाला स्टेटमेंट देखते हैं। British banks have thus voted to phase checks out in favor of these more modern payment methods. अब this can be the next statement. क्यों? क्योंकि ब्रिटिश बैंक्स ने अब, अ, चेक्स का जो यूजेज है वो तो फॉल हो रहा है, क्योंकि लोग जो हैं ज़्यादातर वो क्या यूज़ कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिकली, अ, मनी ट्रांसफ़र कर रहे हैं। तो इस वजह से मॉडर्न पेमेंट मेथड्स की वजह से, अ, ब्रिटिश बैंक ने क्या सोचा कि वो चेक्स को जो है वो फेज आउट करेंगे, ठीक है। तो एफ आपका इसके बाद पहले बी डी आया था और उसके बाद आपका एफ आएगा। अब हमें एफ का पेयर ढूंढना है। दस चेक्स में भी फेज्ड आउट ग्रेजुअली। ओके, यहाँ पर क्या कहा गया था, ब्रिटिश ने प्लान किया है कि चेक्स को फेज आउट करेंगे, ठीक है, लेकिन यहाँ पर बताया गया है कि कैसे फेज आउट होगा। तो ऑब्वियसली सी आपका एफ के बाद आएगा। Let's just read out this statement once again. Thus cheques may be phased out gradually, making, making sure that the needs of all the consumers including the elderly are met. देखो, अगर यहाँ पर ब्रिटिश बैंक ने प्लान किया है कि चेक को फेज करना है, फेज आउट करना है, तो वो अब्रप्टली नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जो यंगर जनरेशन है they are use to, uh, you know, uh, this particular method. लेकिन एल्डरली जो जितने भी लोग, uh, है, जो ओल्डर जनरेशन, uh, है, उनको प्रॉब्लम आ सकती है, वो अब्रप्टली एक नई पेमेंट मेथड को यूज़ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे सी आएगा। और जो मैंने आपको पिछले, अ, स्लाइड में कहा था कि 10 जो है हमेशा एंड पे नहीं आता है, अगर वो किसी स्टेटमेंट का कंक्लूजन उसके बाद ही दे रहा है तो वो उसके बाद ही यूज़ होगा। तो डी के बाद, अ, दिस इज बिकॉज उसके बाद एफ आपका आ रहा है, तो डी का कनेक्शन एफ से ही बन रहा है, ठीक है। और एफ के बाद सी आ रहा है, बी डी आपका पहला पेयर है, एफ सी आपका दूसरा पेयर है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं। However, if this happens, it will cause problems for the elderly who mainly use checks. क्या ए पहले आएगा या जो ई वाला स्टेटमेंट है? Without checks, they are likely to keep large amounts of cash in their homes. देखो यहाँ पर पहले ही दे आया है, तो दे अगर प्रोनाउन है, ये स्टैंड करेगा किसी नाउन के लिए। So we can not use without, we can not use this particular statement first. जिसके लिए, जिस नाउन के लिए ये स्टैंड कर रहा है, हमें पहले उस नाउन को ढूंढना है, ठीक है। तो वो ए में आ रहा है आपका वो नाउन, कैसे? हाउएवर इफ दिस हैपन्स, तो यहाँ पर हमने किसकी बात की थी कि ग्रेजुअली, अ, हम क्या करेंगे, चेक्स को फेज आउट करेंगे। तो लेकिन अगर ये चेक्स फेज आउट हो गई, ग्रेजुअली हो या अब्रप्टली हो, अगर ये फेज आउट हो गई तो उससे क्या हो सकता है, if this happens it will cause problems for the elderly who mainly use cheques. वो जो ओल्डर जनरेशन है, जो लोग बड़े हैं, उनको प्रॉब्लम हो सकती है, अ, ये पेमेंट मेथड यूज़ करने में, क्योंकि वो यूजुअली क्या करते हैं, वो यूजुअली चेक्स, अ, यूज़ करते हैं, ठीक है।
Without checks, they are likely to keep large amounts of cash in their homes, making themselves vulnerable to theft. अगर उनके पास चेक्स ना हो, they are likely to keep large amounts of cash in their homes. उन, वो क्या करेंगे, वो कैश को लार्ज अमाउंट में घर पे ही रखेंगे and making themselves vulnerable to theft, जिससे आराम से मतलब हो सकता है चोरी हो जाए, कुछ हो जाए, ठीक है। तो ये इसका कंक्लूजन बता रहा है हमें। तो पहले ए आएगा फिर ई आएगा, और हमने पहले क्या देखा था, it was B and D, then it was F and C. अब जो डी वाला स्टेटमेंट है, this is because more and more consumers, क्या ये एफ के पहले हो सकता है? नहीं, बिकॉज क्योंकि ये इसी का कंक्लूजन बता रहा है। बी और डी के बाद एफ और सी आएगा आपका, उसके बाद आपका ए और ई आएगा, ठीक है, क्योंकि पहले ही ए और ई नहीं आ सकता। क्यों? क्योंकि जो चेक्स की जो इनको प्रॉब्लम हो, होगी चेक्स को फेज, जब चेक्स को फेज आउट किया जाएगा तो उससे प्रॉब्लम एल्डरली लोगों को होगी। लेकिन होगी क्यों, चेक्स को फेज आउट क्यों करेंगे हम? जब ब्रिटिश बैंक ने ऐसा सोचा तब जाके ये प्लान आया, तब जाके ये प्रपोजल आया कि फेज आउट कर लो चेक्स को, ठीक है, और उस वजह से प्रॉब्लम क्रिएट होगी जो किन को फेस करनी पड़ी, एल्डरली लोगों को, ठीक है। तो पहले बी डी, फिर एफ सी, फिर ए ई, तो क्या बनेगा आपका आंसर, बी डी, एफ सी और A E. This is how you are going to solve para jumbles, ठीक है। इसमें भी आपका नाउन प्रोनाउन अप्रोच यूज हुआ, isn't it? Okay, this was all for the uh, this was all for today's video. Best of luck for your exams. Take care. Bye.